है गाइस वेलकम बेग तो माई यूटूब चैनल आप लोग देख रहे है पार्थो सानन टेच्स तो गाइस मैं आज आप लोगों को लिए एक वीडियो लेक्के आया हूं कि जिस वीडियो में आप लोगों को एक एंप्लीफायर का रिव्यू दिखने वाला है और इस वीडि रिलेटेट्स वीडियो देखने के लिए और बेल का आइकन को दबा दिजिए क्योंकि मैं डिजे से रिलेटेट्स वीडियो बनाते रहता हूं सो गाइस फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं डारेटली में आप लोगों को एक एंप्लीफायर दिखाऊंगा जो कि यह पचीस सो वाट का एंप्लीफायर है और इसका क्या स्पेसिफिकेशन है सारा में बताने बाला हूं और वीडियो में आगे बढ़ते हैं लेकिन स्किप मत कि जिएगा अगर आप इसकिप करते हो तो वीडियो में समध्र नहीं आएगा कि एंप्लीफायर का मोडल और जो स्पेसिफिकेशन है इसका तो फटापट से इसको देख लेते हैं एंप्लीफायर को एक बार और इसको रिव्यू में आप लोगों को इसका स्पेसिफिकेशन बताऊंगा और यहार गायस यह आप लुक देख सेकते हो डी जे ये 25 जो कि इसका मोडेल नमबर है स्टूडियो मास्टर ब्रैंडिंग है और यह आप लुको देख सेकते हो इसमें आप लुको को को एक स्वीज मिल जाएगा अवन और आप का जो कि और एहीं पर आप लोगों को तीन ए पारकेड होता है तो प्रोटेक्ट ये जल जाएगा और बी चैनल में कुछ प्रوبल्लम आया तो बी का जो प्रोटेक्ट जल जाएगा तो यह तोटाली आप लूग देख सकते हो यह यह बेंटी लेटर है यह बेंटी लेटर जो कि यहांसे हवा जाता है और और ये कलीप का जोकी है अगर आप इसको ज्रयाद है से चला रहे हो तो क्लीप आ सकता है और यह बुस्ट का बैस्ट का भूष्ट का जो की एक कि इस्वासर है शुक्बच होगया दोन जोगी स्काव legal और यह आप लोग देखसे तो हाला कि एक छोटा दिखने वाला अम्प्लिफायर है लेकिन आप लोगों को पता होगा कि मोस्पेट अम्प्लिफायर का पावर ज्यादा ही रहता है आप लोग देख सकते हो उपर से कुछ इस तरह से दिखता है और इसका बैक पैनल अभी देखने वाले हैं इसमें आप लोगों को दो फैंस मिल जाएगा जो की यह अंप्लिफायर को जो कि थंडा रख सके और यह आप लोगों को फ्रेक्वेंसी सेट करने के लिए दो जोकी न अप रखते हैं तो इसमें सेटिंग करके आप रख सकते हैं जैसे कि इधर का चैनल वान और इधर का चैनल तू अपने इससाब से आप रख सकते हैं और यह हो गया बैस बूस्ट का जो की इसको और रखते हैं तो आप लोगों को थोड़ा ज्यादा बैस मिल पाएगा और य यह स्वीच है आप लोग अगर बीज में रखके चलाते हैं तो इसमें से आपपो को ब्रीज मोट पर चलना होगा और इधर से चलाते हैं तो दो इनसे डालना होगा चैनल 1 और STEVE के से चलाते हैं तो चैनल 1 पर ही इन्पुट डालके दोनों चैनल को कॉंट्रोल कर सकते हैं और इस अमप्लिफाइर में आप लोग एक्सलर से भी इन्पुट डाल सकते हैं और इसका जो आउटपुड की बात किया जाए तो यह आप लोग देख सब्सक्राइब ले सकते हैं और यह जो कि इसमें से भी आप लोग आप फुट ले सकते हैं अगर आप लोग को इसको ब्रीज मोड पर चला ना हो तो यहीं से आप लोग इधर से माइनस और इधर से प्लस करके आप चला सकते हैं और यह आप लोग देख सकते हो सेंसेटिविटी सब कुछ यहीं पर आरम से अर्थिंग भी मिल जाएगा फ्यूज नहीं पर मिल जाएगा यह पावर केबल से इसका में प्रेसिपिकेशन की बारे मैं आप भी बताने वाला हूं कि इस एम्प्लिफायर में आप कितना वाट का बैस कितना वाट का टफ चला सकत है फाइनलिए ऑन गायस एस एम्प्लिफायर का जो स्पिसिफिकेशन है अगर इसको बैस चलाना चाहते हैं तो सिंगल बैस आप इसमें चलाना चाहते हैं तो एक बैस आप 650 वाट का जो हुजा है डवलू एक्स सिक्सीप्टी मोडल करके आता है उसको आप आपर चला सकते हैं और इसमें अगर आप चलाने चाहते हैं चाहट चलाना चाहते हैं तो इसमें आप लोग जैसे कि फोरूम्स का इसका आउटपुट है कि 900 वाट तो इसमें आप लोग 4400 वाट का दो टप अराम से चला सकते हैं जैसे कि आहुजा ऐसे एक च। गृटके गश्यच संबर एक चौनल पर दो और जैसे इसमें एक अगर आठ तॉप चला ना चाहिएये झाल्च यह स्केर ख़ता अथ्क ओंच भनका हो इसमें इसमें त्ये क्ष्जिट में जो एम्प्लिफायर बहुत ही हीट होता है और बहुत ही पावर निकल के देता है तो इसमें टू ओम्स कभी भी मत चलाएगा अगर आपको साउंड क्वालिटी में थोड़ा आगे जाना है तो फोर ओम्स में ही यूज करना चाहिए और इस एम्प्लिफायर में रेकुमेंटेट करूंगा इसमें आ आप फोर ओम्स पे 800 वाट का आराम से लोड़ देके चला सकते हो साउंड क्वालिटी में कोई एम्प्लिफायर में दिख्कत नहीं आएगा और स्पिकर में दिख्कत आने वाला नहीं है इसमें अगर आप लोग बैस चलाना चाहते हो तो 650 वाट का जो आउजा का 625 वाट है जाकर सब्सक्राइब किजिए और बैल का इकन को दबा दीजिए सुगाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो में आज के लिए बाए